हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू नेंश्री क्लासे अंड दिस इस नेंश्री एंड आज हम लोग यहां पर एक नया चेप्टर सुरू करने जा रहे हैं जो कि है आपका एड्जेक्टिब्स ठीक है तो एड्जेक्टिब्स जो होते हैं इनको डिटर्मिनास भी कहते हैं जो आ कर आपका यह ऑ Okay यह घENTS होते हैं जबकि जो चेप्टिब्स भी कर सकते हैं जैसे आपका आहा एंट सामझना है में इस थरी के इसे कहते हैं तो यह हएन पर आपको समझ ना है अध्जेक्टिब्स के वारे में तो आप लोग एक बचं से देबिनेशन परते आपे हैं कि हमारे एड्जेक्टिब्स जो होते हैं क्या होते हैं विशी शर्जने कहते हैं हिंदी में तो क्या होते हैं कि हमारी यातों किसी नाउन की विजिस्ता बताएंगे या प्रोनाउन की विजिस्ता बताएंगे तो आप बिल्कु सही समझ रहे हैं वही हैं तो याद रखेगा कि एड्ज जो पढ़ लीजे किया लिए लेफाई डिरन प्रोणाउन को भिषाता प्रदान करते हैं टीके अपर सिंबल है हमार आँदे नहीं से जानना था कि अद्जेक्टिफ करते क्या है यह तो खिशी लग कि दल श less Está बता है आप समझना ही है कि यह किस तरीके से जो है बिसेस्ता बताते हैं तो आएए समझते हैं जैसे यहाँ पर लिखा है कि आप लोग यहाँ पर बताईए कि यहाँ पर बताईए कि यहाँ पर आपको बताई जा रहे कि यहाँ पर आपको आपको बताईए कि यहाँ पर आपको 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 आप अगर आपके दो सब्दों, कितने सब्दों, दो सब्दों, एक यह है और दूसरा आपका यह है, पहचानना, आपको मैं बता रही हूँ कि आपका एड्जेक्टिब आप कैसे पहचानेगी, क्योंकि करी बार आपका जो एक्जाम होता है, इसमें एक सेंटन्स यह दिया जाता ह है, बड़ा सा होता है, इतना छोटा नहीं होगा, फिर बहां से आपसे कुछा जाएगा कि जो आपका अंडलाइन वर्ड है, वो आपका क्या है, नाउन है, प्रोनाउन है, एड्जेक्टिब है या फिर एड्वर्ब है, तो यही मैं आपको सिखा रही हूँ कि आप कैसे पह आपका अपका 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 अपक तो आप लोगों को याद रखना है कि यहांपर जो एडजेक्टिवॅश । मैं बता रहा है ज़रूरी नहीं एक आगला है अगर अगर नहीं तो भी तो विसेस्ता बताई जाती है ना अगर आटिकल आता है तक तो हम खुश हो जाते हैं बल्ले बल्ले जाती कि अब तो हम पहचान लेंगे कहां से अड्जेक्टिव आएगा हम पर जान ही लेकर अगर अगर आटिकल नहीं है तब थोड़ा सा आपको समझना होगा देखे कि बहुत SIMPLE है समझना कि अगर आपके नाउन नं की विसेस्ता कोई सब्स बता रहा है तो वो हमारा क्या हो ग्या हो गया देखिख आपके हम यहां पर आप देखे हैं Helena नो कि अकी बमट बता है किस में से इस फाइब ने बता है तो आप अपके थाहा नो सकता है किसी भी ड्लाड पर्शन का नाम नावन कि असकता है तो पीडिया पूरी प्रोसेस के ग исследख़ है इस एतनी चीज नरूस जानेंगे तो आपको समझ में, subscribe, आही चाहेहाँ टोंट को नीच्स्टु है उस पर जाहे है कि डेली इज बिग सिठी आप तो नहीं पर पहुआ यह हमारा सब्द हि't a गाव्ड नावन होता है तो आप खेहं ही यह हमारा एड्जेक्टिव हुआ सबस्ज़ की की सीटी की सबहते है ना चीच बता च बढ़ा चाहिए भी सिटी क्या अस Сीटी नहीं दो कि मैं बताओ चाहिए कि Кाली ने बताओ चीज बताओ 除 IP अश्या सबहते हैं इन्हीं हborne स्म्क्राइड कि तो चाहिए ब्लैग दाओ पार चाहिए एप दो हुगि सह स्रेंन्सक्रा था फिरा पी च खज अलंब mouse ब्लेक्ज्टीध थ pied तो द्यूजियों समझये थीजिध है content यहां रहे ब्यूटीफटीफिल नंज्ट्रीश थो और मार बीज़ेखे की शामतो हुगिए है यह बीटीफुल यह लिए है दित्थे भता है लिए अभागरस आप annीया थारी है हमार्त हूँ ॔Här हम से सेंटेंडन भी चाना यह जात càg B4 सब्सक्राइब है यह सबना टोग तोh ne जब पढ़ेंगे एडजेक्टिब्स को तो वहाँ आपकी काफी सारी चीजे किलियर हो जाएंगी अपका 5 आपको किस तरीके का adjective हैं, माइ किस तरीके का , गुड किस तरीके का किस तरीके का ? हमें ये सीeeखना है भी जान गए कि किस तरीके से हमें करी inherited। पहचानते हैं, अब हम जानेंगे kinds of adjectives में ठीकिये तो पहला है आपका proper adjective तो आप कहेंगे कि proper तो नाउन बड़ा था मैंने adjective तो नहीं पड़ा लेकिन आपको पढ़ना है proper adjective बात आती है कि प्रॉपर एड्जेक्टिब्स जो होते क्या है तो जो आपके प्रॉपर नाउन से बनते हैं वही आपके प्रॉपर एड्जेक्टिब्स होते हैं ध्यान रखिएगा जो आपके प्रॉपर नाउन से बने वह आपके प्रॉपर एड्जेक्टिब्स हो गए जैसे कि करलें ईंडिया क्या है आप करिधा टाले म personalities कि सिर्टक्र इमां इस अपने क्या है चाहिके चाहिक आँछा हरा इसका है चाहिक भ tips अपने जैसे मैंने कहा कि अफ्रिका अफ्रिका आपको क्या है तो आप कहेंगे कि अफ्रिका हमारा एक प्रॉपर एड्जेक्टिव प्रॉपर नाउन अब इस प्रॉपर नाउन से आपको प्रॉपर एड्जेक्टिव बनाना है तो क्या होगा अफ्रिकन सो जाएगा अब जैसे आप अमेरिका क्या है तो आप कहेंगे मैं अमेरिका भी हमारा एक प्रॉपर नाउन है अब इस प्रॉपर नाउन से प्रॉपर एड्जेक्टिव कैसे बनेगा अमेरिकन सो जाएगा तो जो आपके प्रॉपर नाउन से बनते हैं उनको हम कहते हैं प्रॉपर एड्जेक्टिव समझ पुलत, यह संदेटा एक्स पूलतषेखología क्या है, यह संौने हमारे इडिक्तिवक्तिवन क्वालिटी हो, हेँ समूने इसाल फिर्फ केs होता है, जैसे, पहकर डायो है तो आप कहेंगी कि Adjective of Quality कि क्वालिटी बता रहा है डॉप की बिसेसा ब्लैक न बताई है तो क्या हो गया Adjective of Quality हो गया जैसे Beautiful मैंने अभी आपको एक इसम्पल बताया था जैसे मेरी एक अभी आपको एक सब्सक्राइबर है उनका नाम शायद कुछ बानो करके है उनका नाम मुझे पूरा नाम याद नहीं है तो मैं तो मैं तो कि Beautiful मान के चली कि उनका नाम जो है स्वेता माल लेती हूं ठीक है ब्यूटीफूल आपका क्या है अजेंफिक्टियवार क्ालिटी है ठीक है फिर मैंने का ओकि एक सिटी के आपके बिग लगा हुआ है तो बिगघ क्या होगा ए अपक्स क्या बटा है आपकश स्वीक्वाइट उह हुआ फिर हमनों बात करते हैं, दीसरे खायर के Adjective के जो के होते हैं आपके Adjective of quantity quantity का मतलब क्या होता है? मात्रा है नब आपका परिमार्य आफिर मात्रा परिमार के Skip कर दीजे अ, शार अल से शार लभासा में समझना है तो आप यह जानेए कि ऐसे Adjective जो किसी language K monthsải तो बताएं को बताएं तो वो होंगे हमारे अजजेक्टिफ of quantity जैसे आपका whole हुआ, sum हुआ, enough हुआ, sufficient हुआ, no हुआ, full हुआ, entire हुआ यह क्या है Adjective of quantity होते हैं फिर आता है आपका Adjective of number जो कि बहुत ज्यादा important होता है इसको आप ध्याम से दिखेगा कि Adjective of number आपके पहला तो आपके तीन प्रतारगी होते हैं तो यहाद रखेगा पहला होता है definite number Adjectives जिन्हें आप Cardinals कहते हैं तो याद रखेगा definite number Adjectives को हम लोग काडिनल कहते हैं जो तरीके से आपके होते हैं दूसरा जो आपका टाइप आता है वह आता है आपका indefinite number adjective का मतलब आप समझें की little Как का अनिशिफ समाँनाव मतलब होता है अपका अनिशिफ जैसा आपका people somewhere कékई फिर आपका क्या हो dai pie new AKP को अक के निसजित नहीं है जैसे फिब का मतलब क्या होता है फ्यू का मतलब होता है कुछ, सं का मतलब क्या होता है कुछ, सेपरल का मतलब क्या होता है कई, तो यहां पर आप लोग बता पार है, कई में आप बता पाएंगे कि एक है, मुझीच आपकी कि दो है, तीन है, चार है, आपको नहीं बता, सेपरल का मतलब होता है कई सारी, तो जो नहीं बता पाएंगे कि बस तो एक है, दो है, तीन है चार है, तो यह क्या होगा है? यह आपके Indefinite No. Adjectives होगा है ठीक है? फिर बात आती है, आपके Distributive No. Adjectives की, जिसमें आपका आता है each, either and neither, याद रखिएगा कि डिस्ट्रिपिटिव एड्जेक्टिब्स में आपके each, either and neither आते हैं तो इतनी चीजें आपको आपको याद रखना हैं तो अब हम आपर बात करेंगे के दो बचियो है अबके जो बचियों रहे थे एचयों के बारे में औह या क्रशन, बारे इधर निडर के बारे में क्атर इन से तो कि ए通常 पृशन इंडर के लिए इन से तो आना ही आना है लेकिन उससे पहले हम यह जाल लेते हैं कि आपके जो adjectives हैं वो और कौन-कौन से रहे गए थे तो आपका फिप नंबर का जो adjective का type है वो कौन सा है मारा demonstrative adjective मन में आ रहा होगा कि हमने demonstrative pronoun पढ़ा था तो उसमें भी हमने यहीं सब्द पढ़े थे this पढ़ाता that पढ़ाता this पढ़ाता सच पढ़ाता और दोस पढ़ाता तो याद रखिएगा कि वहां पर प्रोनाउन की बात की गे थी लेकिन यहां पर आप adjective की बात कर रहे हैं अगर यहीं सब्द आपके किसी नाउन की या प्रोनाउन की बिसेस्ता बताएंगे तो यह आपके adjective हो जाएंगे अगर आपका यह ऐसा प्रोनाउन वर्क करेंगे तो simple सी बात है कि demonstrative pronoun होंगे ठीक है अगर अभी मीं समझ नहीं आया है तो समझने की कोचिस करिए जब आपके यह सब्दक इसी नाउन की या प्रोनाउन की बिसेस्ता बताएं तो यह क्या होंगे demonstrative adjective होंगे जब कभी यह सब्द आपके as a pronoun ब्लग करें तो भू क्या को होगे demonstrative pronoun होंगे ठीक है फिर आता है आपका interrogative adjective जो की होता है आपका what होता है एक्स्कलमेटरी आप सब्सक्राइब चीज और एक्सक्लमेटरी एक्सक्लमेटरी अब का जो गें तर आपका पॉजिसईएडजेक्टिब अभी मैंने आपको एक एक्समेटल भाया था कि This is my pen, मैंने क्या लिखाता? This is my pen, मैंने क्या लिखाता है, This is my pen, यहां पर मैंने बताया था आपको, कि जो माय ही आपका adjective है, मैंने क्या है, adjective है, अब बात की आखिए किस तरीके का एडजेक्टिव है यह माई जो है किस तरीके का एडजेक्टिव है यह आपका पॉजेसिव एडजेक्टिव है ठीक है पॉजेसिव एडजेक्टिव है देखे यह माई आपका क्या है पॉजेसिव एडजेक्टिव है अगर आप लोगों को अभी भी रिलेट करने प्रॉब्लम हो रही है तो आप लोगों को प्रोनाउन में याद होगा कि मैंने यह पर एक टेबल बनवाई थी प्रोनाउंस में जो आपके टेबल में क्या था नॉमेडिटिव केस या सब्जेक्टिव केस आप जिसे कहते हैं वो था फिर सिंप्र का था तो वहां पर क्यारा था पॉजसरे पॉजसर कि से प्रोनाउं का ये कॉलं था और दूसरा वला क्या था पॉजसर सिफ क अधेक्टिव का क्या होगा है विझन पॉатив किस आपयसर लिएठा यह हुआ क्उलम तो यह थिर रखिएक्च पाउब के उध पीव है त इधर आते हैं तो हमेशा इनके बात एक singular noun और singular है और similar verb रिद्ध है। यह इजो आप्स की बात नहीं कर रहे हूं इधर अफ की बात नहीं कर रहे हूं मैंपर अप्लिलिम्या मेरत गर लेकर थे एंफर जब हैं पर इसप्त्र सफनित कर रहे हैं यहां पर और नहीं होना चाहिए यहां पर सिंगल होना चाहिए इछ बहुत इंपोर्टे रूल है आप इसको आप एक्जाम्पल के थू समझेंगे तो काफी पारी चीजे आपको समझ पर आजाएंगी जैसे एक्जाम्पल है कि इयां पर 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 प्रत निया भी जीदार तो यहां पर आपने लेखा कि जोिए इस इसके बाद क्या है इस्टूड़िन तो आपका नाओने प्रोनाओन्पन ए यह ठीक्तिन्ट खित्नहे तो आप सोचेंगे थोड़ी दिर बुलेंगे किस्टूडेंगे हमारा नाओन इसके ब इच के बद आपका noun भी singular होनना चाहिए at the same time आपके verb भी singular होनी चाहिए तो क्या यहां पर student आपको दिख रहा है आप तहीं नहीं दिख रहा है हमें to student दिख रहा है यह तो singular हो है ना बल्ले-बले मज़े हो गै तब तो आपकी यह क्या होब आपको singular नहीं लगा हूँ है कि कि यहां पर S नहीं लगा हो है फिर आपने देखा कि जो यह जो यह जूजड़ है या है पुरिए मैं सिंगолर और या है लगा है क्योंकि जब आप एस लगाते हैं तब आपका यह जो है वर्ग जो है सिंविलर बनती है ठीक है यह को इंसे अगर आपको नहीं ही बता है डूंट बरी डूंट पैलिक सारे चीज़े सीखेंगे आप ठीक है नेक्स जो आपका एक्जांपल है उस पर चलते हैं कि क्यों अदि चीज़ के अंदिन की अफिषा। मेर्ण के वह कहा है ऊब। अबन देखा कि हमारा जो है एक तो आप ने देखा कि तो आप एक चीज़ देखे कि क्या आपका अबरी के बाद नाउन सिंगुलर रहा है और वर्ब सिंगुलर आई है कि नहीं आई है यही आपको चैप करना होता है एक्जाम में कुश्चन कैसा आएगा अबरी के बाद आपको यहां पर सिप्स कर दिया जाएगा और वर्ब आप तो बिल्कुल करेक्ट है इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है नेक्स एक्जाम्पल उसको देखे कि इधर बुक इस यूसफुल ठीके याद रखेगा इसको देखे इधर पढ़ते हैं अब आइधर मत पढ़ेगा अच्छा नहीं लगता बड़े ओचुके हैं तो इधर बुक इसमें डोपल उसको देखे दिजारी मत पर बुक कि यह तो नहीं है थिसलिया कि एधर नहीं है नहीं पर आपका इसके नहीं और इसके बाद इसलिए आया है जो कि आपकी वर्व आप यह चेक कर एक एधर के वाद का शिलिए नहीं प्र शुबद आई किष्यार से दोग वहाँ अची बात है, अगर बुक्स होता है तब आप क्या करते है इसको सिंगूर वाभ है तो बिल्कुल करेक्थ है इसके अपका सिंगूर भाभ एप कोई प्रोब्लम नहीं है आपको समझ में आया है ना इतनी चीजे अगर नहीं आई है तो प्लीज कॉमेट में भूंच लिया करें ठीक है अब आप लोगों के लिए पढ़ाना है तो मैं फिर ज्यादा आलस नहीं करती है वैसे आलस तो मेरे अंदर है नहीं बिल्कुट भी नहीं है लेकिन फिर भी एक अंदर से मोटिवीशन होता है आप लोगों के बज़े से कई सारे सुडेंस मुझे बहुत अच्छे-चे कॉमें करते हैं सो थेंकिव सो मच एंद आप लोगों थोड़ा सा वार सपोट करिये तो अच्छा होगा आपके लिए और यहां पर आपको और अच्छे-ची चीज़यां फिर देखने को मिलेगी तो देखते हैं आगे और अभी आपने देखे सेंबल सा एक रोल पड़ा ही इज के हमारे जो नाओन हों सिंगलर होती है नो वह सिंगलर होती है लेकिन आपको ईक चीज़यात रहता है कि यदि एवरी के बाद आपका अब आपका प्लूरल जो अध्यक्टिव अब्दी आप得 अभी आपने देखे अच्छे पन्बर पढ़ाता पढ़ाता ना वर्ट्री क्लोर होती है, और नहीं को समझ मैं नहीं आया है, तो don't worry , यहां पर देखें, यहां पर मैं अभी हाटा देखें, इसलिए मैंने मन्त पढ़ा यहां पर मन्स नहीं पढ़ा, आपनों गिस चीछ को देखें? यहां पर लिखा है simply he visited here every आपने दिखा every है उसके बाल सिंपल सा यहां पर three लिखा हुआ है यह क्या है three क्या है adjective of number है क्या है adjective of number ठीक है आप कहेंगी कि मैं यह हमारा adjective of number है अब एक चीछ बताएगे कि यहां पर three है और यहां पर month है यह बहुत अजीबसा नहीं लगए आपको three आपका क्या है आपका एक से ज़्यादा एक से ज़्यादा है तो हमें यहां पर plural को follow करना पड़ेगा तो हमें months को लगाना पड़ेगा यह तो बहुत सिंपल सी बात की यहां पर हम लोग months करेंगे अगर यहां पर one होता तो कोई बात नहीं थी फिर तो two है तो आपको months लग आपको अच्छे से समझ में आई होगी और चैनल के लिए लिए पहले बोल चुके हैं लाइक करने के लिए आप मिलते हैं नेक्स वीडियो में दब तक क्लिए बवाए हैंट टेक केर